नमस्कार साथियों, कैसे हो? आशा करता हूँ बढ़िया और प्रसन्न होंगे। प्रसन्नता के साथ हमारे समक्ष है वर्कशीट बयालीस, जिसमें करेंगे हम आकलन समांतर रेखाएं एवं त्रिभुज के कोणों के गुण की समझ के लिए। कुछ प्रश्न हैं, उन्हें देख लेते हैं। यहाँ पर एक आकृति है जिसमें ए और बी दो रेखाएं हैं, उनको एक प्रतिच्छेद करती हुई प्रतिच्छेदी रेखा सी यहाँ से गुजर रही है। अब इस सी के गुजरने से, यहाँ से निकलने से ए व बी पर कुछ कोण बन रहे हैं। बी है, ए है, सी है, डी है, एफ, ई, जी, एच, यह कोण बन रहे हैं। अब इनके बारे में ही कुछ प्रश्न हैं, चलिए प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है, दो समांतर रेखा ए और बी को तिर्यक छेदी रेखा सी काटती है, जो कि सी ए बी को काट रही है। तो निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला पूछा है हमें antah kono के नाम। तो आसान सा, आसान शब्दों में कहें antah kon यानी जो अंदर बन रहे, अंदर कहाँ? इन दो रेखाओं के अंदर। सी और डी ये भी antah kon है, एफ और ई ये भी antah kon है। तो कोण सी, कोण डी, कोण एफ व कोण ई, इनको क्या कहेंगे हम? antah kon, जो अंदर बन रहे हैं। दूसरा क्या पूछा है? बाह्य कोण। बाह्य कोण वे कोण जो बाहर बन रहे हैं, बाहर कौन बन रहा है? ए व बी, यानी कोण ए, कोण बी और इधर कोण जी और एच, कोण जी व कोण एच। ठीक है, अब क्या पूछा है? अब पूछा है एकांतर antah kon. तो एकांतर कोण और अंतः, तो antah kon भी है और एकांतर, तो अंदर बनने वाले जहां पर ये जेड की आकृति बने, जैसे ये, ये, तो ये और ये क्या है? एकांतर कोणों के, एकांतर antah kono ka yog में, यानी डी और एफ, कोण डी और कोण एफ। ठीक है, और दूसरा जोड़ा, दूसरा जोड़ा सी और ई, यानी कोण सी और कोण ई, यह है एकांतर antah kon. अब क्या पूछा है? अब पूछा है संगत कोणों के युग्म। संगत यानी जो संगति करे, यानी कोण ए किसके जैसे दिख रहा है? कोण ई के, जो कि बराबर भी रहेंगे क्यों बराबर रहेंगे? क्योंकि ये दोनों समांतर रेखा हैं, तो समांतर रेखाओं में हमेशा संगत कोण बराबर रहेंगे। तो संगत कोण कौन हो गया? ए व ई, कोण ए और कोण ई, ठीक है। दूसरा कोण डी व कोण एच, कोण डी और कोण एच, ठीक है। तीसरा जोड़ा कोण बी और एफ, कोण बी और कोण एफ। चौथा जोड़ा सी और जी, कोण सी और कोण जी। संगत कोण हमेशा बराबर रहेंगे क्योंकि ए व बी एक समांतर रेखा है जिनको तिर्यक छेदी रेखा सी इनके ऊपर से गुजर रही है। कुछ प्रश्न और हैं। ये प्रश्न हमसे पूछ रहे हैं, एक त्रिभुज के तीनों antah kono ka yog, त्रिभुज के तीनों antah kono ka yog 180 हमेशा होता है। दूसरा है, एक त्रिभुज जिसकी कोई दो भुजाएं माप में समान हो, उस त्रिभुज को क्या कहेंगे? उसे कहेंगे समद्विबाहु। जिसकी दो बाहें समान रहती है उस त्रिभुज को बोलते हैं समद्विबाहु। तीसरा प्रश्न है, त्रिभुज के बाह्य कोणों की माप उसके दो सम्मुख अंतः, अंतः सम्मुख antah kono ka yog के बराबर होती है। अगला प्रश्न है, एक त्रिभुज जिसकी प्रत्येक भुजा की माप समान हो, यानी जिसकी तीनों ही भुजाएं बराबर रहे, उसे क्या बोलते हैं? उसे बोलते हैं समबाहु त्रिभुज। समान जिसकी बाहें रहे उसे समबाहु त्रिभुज कहते हैं। पांचवा प्रश्न है, समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण की माप 60 डिग्री होती है। ठीक है, 60 धन 60 धन 60 कितने हो जाएंगे? 180। त्रिभुज के antah kono ka yog 180 भी होता है और समान यदि बाहें हैं तो सभी कोण भी 60 डिग्री के होंगे। आशा है वर्कशीट 42 आपको समझ में आई होगी। अगले वीडियो तक जय हिंद, वंदे मातरम।